हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल, वेलकम टू माय चैनल. तो आगे हम एक और स्ट्रैटेजी वीडियो लेके, है ना, पहले हम बनाते हैं हंड्रेड डे स्टडी प्लान, फिर बनाते हैं नाइन्टी, फिर सिक्सटी, फिर फोर्टी फाइव और थर्टी भी बनाऊंगा और फिफ्टीन भी बनाऊंगा। बिकॉज हमारा काम है आपको उम्मीद देना, आपको गिव अप नहीं करने देना, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं होता कि ये पैंतालीस दिन में आप NEET क्रैक कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। इसका मतलब ये होता है कि हम आपको कैसे मोटिवेट करें कि आप गिव अप ना करें और अपना हंड्रेड परसेंट दे के जो भी आप अभी स्कोर कर रहे हैं उससे फिफ्टी एक्स अच्छा स्कोर कर पाएँ। तो ये वीडियो उन्हीं बच्चों के लिए है जो सिंसियरली मेरी बातों को मानना चाहते हैं और इंश्योर करना चाहते हैं कि जो वो अभी स्कोर कर रहे हैं उससे कंसिडरेबल इंप्रूवमेंट उनको देखने को मिले। पैंतालीस दिन में रिवीजन स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए फिजिक्स, केमिस्ट्री और biology, इसकी बात करेंगे हम, और लास्ट में फिजिक्स और केमिस्ट्री के कोर्स लॉन्च के बारे में भी बात करेंगे। तो अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आप कोई नोटिफिकेशन मिस ना करें। तो बात करते हैं हम आखिरी पैंतालीस दिन में। एक बात तो बेटा मैं कन्विक्शन के साथ कह सकता हूं कि इन पैंतालीस दिनों में आपके biology में थ्री फोर्टी प्लस मार्क्स तो हंड्रेड परसेंट आ सकते हैं अगर आप जीरो लेवल पे भी हैं तो। और ये कोई हवा में की हुई बात नहीं है, ये इतिहास गवाह है दो हज़ार बीस का, दो हज़ार इक्कीस का और दो हज़ार बाईस का कि हमने ये करके दिखाया है। और इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं होता, क्योंकि biology का क्वेश्चन एनसीईआरटी सेंट्रिक होता है, एनसीईआरटी के लाइन से आता है। तो आपने एनसीईआरटी से कितना थरो हैं आप और कितनी बार आपने प्रैक्टिस किया है उस पर डिपेंडेंट होता है आपके biology का स्कोर। तो वीडियो का शुरुआत हम biology के प्लान से करेंगे, फिर हम फिजिक्स और केमिस्ट्री के बारे में भी बात करने वाले हैं। तो जो लोग मुझे पहले से जानते हैं बेटा और मेरे लेक्चर्स को फॉलो कर रहे हैं, आपको पता होगा कि आज आपके biology का सिलेबस कंप्लीट हो गया है ना। तो आपको दिख जाएगा complete biology class eleven plus class twelve. आप मेरे प्लेलिस्ट पे जाइए, पहली प्लेलिस्ट आपको यही दिखेगी जिसमें पूरी biology आपको कंप्लीट करा दी गई है लगभग सेवेंटी फाइव आवर्स में। अच्छा, अब ये सिलेबस कंप्लीशन कैसे कराया गया है सर? तो ये कुछ दो तरीके से कराया गया है ना। जैसे कुछ रट्टाफिकेशन चैप्टर्स होते हैं, चैप्टर चैप्टर वन क्लास इलेवन का living world, biological classification, plant kingdom, animal kingdom, ये रट्टाफिकेशन चैप्टर्स होते हैं। इसमें एनसीईआरटी पढ़ने की आपको जरूरत नहीं होती है। तो मैंने एक हैंड बुक लॉन्च की थी जिसको कहते हैं biology handbook by doctor Anand Mani. ये आपको अमेजॉन पे मिल जाएगी, आप अभी भी ले सकते हैं, ठीक है। ये फ्लिपकार्ट पे भी आपको मिल जाएगी, मैं इसका भी लिंक आपको डाल दूंगा। अमेजॉन और फ्लिपकार्ट पे आप सर्च कर लीजिए biology handbook by doctor Anand Mani, आपको ये बुक मिल जाएगी। सिक्स हंड्रेड रुपीज़ की ये बुक है। आप इस बुक को ले लें और साथ के साथ ये लेक्चर्स लगा लें तो आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा फेज़ वन का। जो चैप्टर्स को डिटेल में पढ़ाना था, जैसे plant physiology, human physiology, cell biology, reproduction, इन चैप्टर्स को मैंने फेज़ टू वाले में डिटेल में उसी प्लेलिस्ट में कंप्लीट करा दिया है। तो अगर आप इस पचहत्तर घंटे की प्लेलिस्ट को one point five x speed पे देख लेते हैं तो आपका पूरा biology का सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है।
ये तो हो गई पहली सिलेबस कंप्लीशन की बात। सिलेबस हमने ऑलरेडी कंप्लीट कर दिया, पचास बार सेम चीज़ को पढ़ाने का कोई पॉइंट है नहीं, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं इंपॉर्टेंट चीज़ पीवाईक्यू और एग्जाम्पलर आपको करने हैं। एग्जाम्पलर की भी क्लास ट्वेल्थ की वीडियो इसी सेम प्लेलिस्ट में, आप जो प्लेलिस्ट देखेंगे क्लास ट्वेल्थ की एग्जाम्पलर की वीडियो आ गई, क्लास इलेवेंथ की भी फटाफट आ जाएगी, तो एग्जाम्पलर भी आपका पूरा कंप्लीट हो जाएगा। अब आते हैं फाइनल रिवीजन, मतलब अब जो बच्चे जो आपको लाइव करना है that is my final biology cheat code. देखो ये तो जन सिद्ध अधिकार के साथ आप कह सकते हैं कि पेपर एनसीईआरटी से आएगा, है ना। कोई इंसान से सोते हुए पूछोगे तो अब ये बोल देगा कि पेपर एनसीईआरटी से ही आएगा। तो अगर मैं कुछ ऐसा करूं जिसमें NCERT line by line with page number, आप देखो इस पेज नंबर का, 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 अगर कुछ ऐसा मैं करा दूं कि एनसीईआरटी के हर लाइन से जो क्वेश्चन आ रहा है, जो कॉन्सेप्ट निकल रहा है, जो थ्योरी निकल रहा है, उसको फाइनली मैं चीट कोड्स के फॉर्म में आपको रिवाइज करा दूं, तो आपका biology पूरा कंप्लीट हो जाएगा। मतलब इसमें क्वेश्चन भी हो जाएगा, है ना, और इसमें थ्योरी भी हो जाएगा। मैं पहले एक सीरीज चलाता था ना, कॉन्क्वेस्ट, है ना, मेरी किताब भी आप जानते होगे ना, तो यहाँ पे कॉन्सेप्ट और थ्योरी दोनों कंप्लीट हो जाएगा। तो अगर आपने पहले नहीं भी सिलेबस कंप्लीट किया है तो ये मौका है मेरे साथ इस सिलेबस को लाइव कंप्लीट कराने का। ये बिल्कुल नई सीरीज है, ये मैंने अभी तक कराया नहीं है, ठीक है। इसमें टेन थाउजेंड क्वेश्चन के भी क्वेश्चंस आ जाएंगे, है ना। तो अब जैसे ऐसा नहीं है कि मतलब टेन थाउजेंड क्वेश्चन वाली सीरीज बंद हो गई, अब ये बेसिकली हम क्वेश्चन के फॉर्म में ही थ्योरी रिवाइज करेंगे और सब टॉपिक वाइज रिवाइज करेंगे। तो कुछ क्वेश्चन के फॉर्म में यहाँ पे हो जाएगा और बाकी क्वेश्चन हम mock test के फॉर्म में कर लेंगे, तो आपका पूरा biology कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। अब ये चीट कोड्स कहाँ मिलेंगे आपको? ये चीट कोड मेरे आपको Telegram channel t dot m e slash anand mani zero zero one पे इसके पीडीएफ मिलते जाएंगे। डेली ग्यारह बजे आपका लेक्चर होगा। मैं लेक्चर का शेड्यूल आपको दिखा देता हूं बेटा। तो क्लास ट्वेल्थ हम कंप्लीट करेंगे अगले सात दिन में। तो पहले दिन में हम ट्वेंटियथ मार्च कल है ग्यारह बजे हम कंप्लीट करने वाले हैं genetics, ठीक है। ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को हम बायोटेक कंप्लीट करेंगे, फिर ecology कंप्लीट करेंगे, फिर evolution कंप्लीट करेंगे, ह्यूमन हेल्थ और डिजीज, स्ट्रेटेजीज माइक्रोब्स एक क्लास में, ह्यूमन रिप्रोडक्शन रिप्रोडक्टिव हेल्थ एक क्लास में, रिप्रोडक्शन ऑर्गेनिज्म और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन फ्लावरिंग प्लांट एक क्लास में। तो अगले कितने दिन हुए? आठ दिन है ना, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। अगले आठ दिन में आपका पूरा क्लास ट्वेल्थ खत्म हो जाएगा और उसके अगले दस दिन में आपका पूरा क्लास इलेवेंथ खत्म हो जाएगा। तो ट्वेल्थ का शेड्यूल मैंने आपको दे दिया अगले आठ दिन का। तो आप इसको एट डे चैलेंज लीजिए, ठीक है। चैलेंज वैलेंज क्या है, मतलब तो तुम्हारे यार मरता क्या ना करता वाला हाल है, ठीक है। आखिरी होप मैं ही हूँ, तो जो मैं बोल रहा हूँ एज इट इज करते जाओ, तुम्हारा भला हो जाएगा, ठीक है। तो इसको एट डे चैलेंज के फॉर्म में लीजिए।
और कल से मेरे साथ भिड़ जाइए, कोई भी लेवल हो आपका biology का भी, इसको जब तुम चुनिंदा रसीले बगानों से लाए हुए सवाल करेंगे, एनसीईआरटी से निचोड़ के निकाले हुए सवाल जवाब करेंगे, तो ऑटोमेटिकली आपका एक एक कॉन्सेप्ट स्ट्रेंथन हो जाएगा, ठीक है। तो ये है biology की बात, ठीक है। अब बात करते हैं सर फिजिक्स और केमिस्ट्री में आप क्या करा रहे हो। तो बेटा फिजिक्स में जैसे कॉन्सेप्ट वाला चल रहा था अमन सर का, उसमें अब हम थोड़ा उसको इम्प्रोवाइज करा के ताकि फाइनल तुम्हारा प्लेन हो जाए सब कुछ, हम एक रिवीजन चेकलिस्ट में उसको मॉडिफाई कर देंगे। मतलब बेसिकली वो भी कॉन्सेप्ट ही है, बट पूरा का पूरा चैप्टर एक बार चेकलिस्ट के फॉर्म में चलता जाएगा और क्लासेस की लेंथ बढ़ जाएगी, है ना। तो रिवीजन चेकलिस्ट के फॉर्म में अमन सर तुम्हारी फिजिक्स पूरी कंप्लीट करा देंगे। केमिस्ट्री वन शॉट भी rapid revision, rapid NCERT revision के फॉर्म में आपका केमिस्ट्री भी वन शॉट शुरू हो जाएगा। और आपको मैंने 18 mock test दिए हैं all india test series का, आपको पता होगा, है ना, 18, दो, दो टेस्ट आपका हो गया, तीसरा टेस्ट कल है। तो all india test series भी आपको मेरे Telegram channel t.me/anandmani001 पे मिल जाएगा, जहां पे 18 mock test है, जिसमें 8 पार्ट टेस्ट है, है ना, 8 पार्ट टेस्ट है और 10 फुल टेस्ट है। तो ये 10 फुल टेस्ट के जो पेपर है फाइनली, वो भी हम टॉप 10,000 क्वेश्चन का पार्ट में ही करके रिवाइज कर देंगे। तो मतलब इन शॉर्ट आपका फिजिक्स भी स्ट्रेंथन हो जाएगा, केमिस्ट्री भी स्ट्रेंथन हो जाएगा और biology भी स्ट्रेंथन हो जाएगा। बट मैं एक हिदायत आप सबको देना स्टार्ट करूंगा बेटा। अब ना तुम ऐसे करके कि मैं एक दिन में फिजिक्स भी पढ़ लूंगा, एक दिन में केमिस्ट्री पढ़ लूंगा, एक दिन में biology पढ़ लूंगा, देखो ये उन बच्चों के लिए ठीक है जिन्होंने अपना सिलेबस कंप्लीट कर लिया है। अगर आप अभी जीरो लेवल पे हैं या अगर आपने बहुत अच्छे से तैयारी नहीं की है तो स्टार्ट विथ biology. अगर मैं रिक्वेस्ट करूंगा आपको, नहीं तो 2 दिन में आप एग्जॉस्ट हो जाएंगे और कुछ नहीं होगा, है ना। छह छह घंटे की लेक्चर लगाने से कोई फायदा नहीं है अगर आप सेल्फ स्टडी नहीं कर रहे हो। तो स्टार्ट विथ biology, ठीक है, गिव इट 1 वीक, उसके बाद थोड़ा थोड़ा फिजिक्स और केमिस्ट्री स्टार्ट करो बेटा, है ना। एटलीस्ट पहला टारगेट ये रखो कि भाई मैं कम से कम 340 प्लस मार्क्स लाऊंगा, ठीक है। बोलोगे सर 340 मार्क्स से तो सिलेक्शन थोड़ी होगा। बेटा देखो सिलेक्शन हो ना हो, ठीक है, आपकी इज्जत जरूर बच जाएगी, आप क्वालिफाई जरूर कर जाओगे NEET, और आपको एक कॉन्फिडेंस मिलेगा कि अच्छा मैंने जब 45 दिन में फोड़ के 340 प्लस मार्क्स लाया तो आगे अगर मैं कुछ करता हूं तो मैं और ज्यादा मार्क्स ला सकता हूँ। एटलीस्ट biology को स्ट्रेंथन कर लीजिए, biology को अपनी मुट्ठी में कर लीजिए और इन 45 दिन में आप biology को 100% डेडिकेशन दीजिए, ठीक है। जिन बच्चों ने फिजिक्स केमिस्ट्री पहले पढ़ी हुई है वो साथ के साथ फिजिक्स और केमिस्ट्री का भी रिवीजन कर सकते हैं। देखो मैं कहने को तो तुम्हें कह दूंगा तुम फिजिक्स भी पढ़ लो, तुम केमिस्ट्री भी पढ़ लो, तुम biology भी पढ़ लो, बट बेटा प्रैक्टिकली ये पॉसिबल नहीं होता ना। रातों रात तुम जाग जाओगे और रातों रात तुम 16 घंटे पढ़ने लगोगे, ऐसा नहीं होता। Human brain doesn't work that way, है ना। अगर आप अभी 0 आवर्स पढ़ रहे थे तो आप स्टार्ट करेंगे तो 2 घंटे पढ़ पाएंगे, फिर उसके बाद तीन चार दिन बाद आप चार घंटे पढ़ पाएंगे, फिर उसके बाद चार पाँच दिन बाद आप आठ घंटे पढ़ पाएंगे। ऐसे बढ़ता है प्रोग्रेसिवली, आपका ब्रेन स्ट्रेंथन होता है प्रोग्रेसिवली। वही ना, आपका ये मसल ही है, है ना। पहले दिन ही तुम बहुत ज्यादा दौड़ लोगे तो फटीग हो जाएगा। तो ये चीज ध्यान रखना बेटा, रियलिस्टिक गोल सेट कीजिए, रियलिस्टिक टारगेट रखिए और गिव अप मत कीजिए। नहीं तो फिर डिल्यूजनल होने लगोगे तो फिर तो कुछ भी हो सकता है, है ना, कि भाई नहीं नहीं मैं तो सात सौ प्लस लाऊंगा पैंतालीस दिन में, है ना। Step one, complete your biology so that you can score three forty plus marks. Step two, revise your physics and chemistry. फिर अगर प्रायोरिटाइज करना पड़े कि भाई फिजिक्स और केमिस्ट्री में क्या प्रायोरिटाइज करूं, तो केमिस्ट्री में आप पहले इनऑर्गेनिक प्रायोरिटाइज कीजिए, ठीक है। फिजिक्स में आप पहले मॉडर्न फिजिक्स ट्राई कीजिए, ठीक है। फिर उसके बाद आप ऑप्टिक्स ट्राई कीजिए, फिर उसके बाद आप काइनेमेटिक्स वाले इजी यूनिट्स ट्राई कीजिए। तो स्टेप बाय स्टेप बढ़िए, लैडर सिस्टम से बढ़िए ना। एक सीढ़ी चढ़ना आसान होता है, बट आप एक खड़ी चढ़ाई चढ़ते हो तो आपको बहुत मुश्किल फेस करना पड़ता है। तो रियलिस्टिक स्ट्रैटेजी फॉलो कीजिए, पचास स्ट्रैटेजी मत देखिए, और जो स्ट्रैटेजी मैं बता रहा हूं उसको इंप्लीमेंट कीजिए। आई होप ये वीडियो आपको सेंस दिया होगा। जो चीजें मैंने चेकलिस्ट में बताई हैं उन चेकलिस्ट को पूरा कीजिए। Telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिए so that we stay connected और मैं आपको सारे मैसेजेस सही पॉइंट पे दे पाऊं और टेस्ट सीरीज आपको मिल पाए। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आप कोई नोटिफिकेशन मिस ना करें। कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा कि क्या आपने सिलेबस कंप्लीट कर,
I'm here to help. Get to know Siri at apple.com.
सीरी बहन जाग गई, खैर ठीक है। कमेंट सेक्शन में मैसेज कर दीजिए कि क्या आप एट डे चैलेंज के लिए रेडी हैं और क्या स्टेटस है आपके प्रिपरेशन का, क्या आपने मेरे साथ पूरी biology का सिलेबस कंप्लीट किया है नहीं किया। नहीं भी किया है तो कोई बात नहीं बेटा, this cheat code will help you cheat in your NEET exam to score three forty plus marks. See you tomorrow, take care, bye bye, have a great day, thank you.